Honeydew, Lesson 10, The Great Stone Phase Part 2, Hindi Summary Ernest अब भी उसी घाटी में रहता था, तथा अब एक अधेड उम्र का वेक्ती था धीरे धीरे उसकी ख्याती पुरी घाटी में एक सज्जन तथा कोमल हिर्दे के रूप में फैल गई थी ऐसा कोई दिन नहीं बीतता था जब वह लोगों की भलाई के लिए कोई काम न करता हो हलाकि उसके आसपास के लोग उसे एक साधारन वेक्ती ही समझते थे लेकिन उसके फोटो से ऐसे विचार वेक्त होते थे जैसे कि किसी ने कभी नहीं किये थे अब अरनश्ट घाती के बाहर भी बहुत मश्वूर हो गया था लोग दूर दूर से उससे बात करने आते थे जब लोग उससे मिलकर लोटते तो वह चटान के चहरे को देख कर सोचते कि साध उन्होंने उसका प्रतिरूप देखा है लेकिन उन्हें याद नहीं है कि कहां जब अरनश्ट घृद हो गया था तभी एक नया कभी थी उसकी घाटी में आया उसने बहुत से सहरों की यातरा कर रखी थी इस कवी के लिखे हुए गीत अरनश्ट तक पहुच गए वह अपने दरवाजे पर बैठ कर उन्हें गाता था उस चटान के चहरे से कहता था कि क्या ये कवी उसका प्रतिरूप होने के लायक नहीं है उसकवी ने भी अरनश्ट के ख्याती सुनी वह अरनश्ट के वेक्तित्व से बहुत प्रभावित हुआ तथा उसने अरनश्ट से मिलने का फैसला किया एक बार गर्मी के दिनों में वह अरनश्ट से मिलने घाटी में आया उसने अरनस्ट से पूछा कि क्या वहाँ उसे एक रात का आश्रे दे सकता है अरनस्ट ने इस बात को सहर स्विकार किया कभी अरनस्ट के पास बैठ गया और दोनों बाते करने लगे कभी ने पहले कभी इतने बुद्धिमान और सज्जन वेक्टी से बात नहीं की थी ऐसे चत्तान का चहरा भी उसकी बाते सुनने के लिए आगे जुक रहा है उसने ध्यान से कभी के चहरे को देखा अरनस्ट ने कभी से पूछा कि वह कौन है तो वह वही वेक्टी है जिसके लिखी हुई कभी ताय अरनस्ट पढ़ रहा है अरनाश इस बात से बहुत प्रभावित हुआ उसने बार बार कवी के चहरे को चत्तान के चहरे से मिलाया बाड में वह उदास हो गया कवी ने उससे पूछा कि वह उदास क्यूं है तो उसने बताया कि वह सारी उम्र ऐसे व्यक्ति का इंतजार करता रहा जिसका चहरा चटान के चहरे की तरह हो उसने सोचा था कि कवी वह व्यक्ति होगा जिसका चहरा चटान की तरह है कवी ने हसकर कहा कि वह चटान के चहरे के प्रतिरूप होने के लायक नहीं है क्योंकि उसका जीवन उसकी कविताओं से बहुत अलग रहा है तथा उसकी अपनी कविताओं में व्यक्त विचारों में पूरी आस्ता नहीं है यह बात कहते हुए कवी उदास हो गया तथा अरनस्ट भी उदास था साम के समय अरनस्ट पती दिन लोगों को संभोधित करता था उन्हें उपजेश देता था उस दिन कवी भी उसके साथ गया वहां से उसे चटान का चेहरा भी दिख रहा था अरनस्ट ने बोलना सुरू किया उसके सब्दू में सकती थी क्योंकि उनका उसके विचारों से सामन जैस्य था और उसका जीवन उसके विचारों पर आधारित था जब कवी उसे सुन रहा था तो उसे लग रहा था कि अरनस्ट का जीवन उसकी कविताओं से ज्यादा महान है बोलते बोलते अचानक अरनस्ट के चहरे पर एक भाव आया जो बहुत महान था उस छण कवी को लगा कि अरनस्ट का चहरा बिलकुल चटान के चहरे की तरह लग रहा है उसने सबसे कहा कि अरनस्ट ही चटान के चहरे का प्रतिरूप है सब लोगों ने देखा और उन्हें भी लगा कि अरनस्ट का चहरा बिलकुल चटान के चहरे की तरह लग रहा है इस तरह यह कहानी पूरी हो गई लेकिन अरनस अभी भी ऐसे वेक्टी का इंतिजार कर रहा था जो उससे भी बुद्धिमान हो इसी प्रकार और भी चैप्टर्स के हिंदी समरी हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं तो चैनल को चेक करना मत भूलेगा और ऐसी ही इंटरस्टिंग एजुकेशन से रिलेटिड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को अन कीजिए ताकि फ्यूचर में एजुकेशन से रिलेटिड वीडियो आपसे मिसना हो